जय हिंद, जय भारत साथियों। साथियों, मैं पूरे देश में लोगों से मिल रहा हूँ, वो लोग जो कर्जे में, कर्जे की दलदल में फंसे हुए हैं। बहुत सारे लोगों ने बताया, खासकर से उन लोगों ने जो Hotel Industry से जुड़े हुए हैं, कि सर लॉकडाउन के बाद हमारी जो कमर टूटी, हम उससे कभी उबर ही नहीं पाए। अभी आपने अखबारों में भी पढ़ा होगा, पिछले महीने की खबर है, आ, होटल रेडिसन ब्लू के मालिक जो कौशाम्बी में, गाजियाबाद दिल्ली एनसीआर में पड़ता है कौशाम्बी, वहाँ के होटल रेडिसन ब्लू के मालिक थे अमित जैन। अमित जैन ने सुसाइड कर लिया क्योंकि उनके ऊपर लगभग 500-600 करोड़ रुपया कर्जा हो गया था और कर्जे का बड़ा बड़ा कारण था जब लॉकडाउन लगा। कोरोना से पहले उनका काम ठीक चल रहा था, व्यापार ठीक चल रहा था, लेकिन उसके बाद कोरोना में जो स्थिति बनी उस स्थिति से वो उबर ही नहीं पाए। उससे उबरने के लिए वो लोन लेते रहे, जानकारों से लेते रहे, रिश्तेदारों से लेते रहे, कुछ प्राइवेट फाइनेंसर से लिए, बैंक से लिए, और जब दिखा कि वो नहीं चुका पा रहे हैं, उन्होंने सुसाइड कर लिया। अमित जैन हमारी टीम से भी संपर्क में थे, वो मुझसे मिलना भी चाह रहे थे, लेकिन बाई चांस ऐसा रहा कि मुझसे बात नहीं हो पाई और हम उस व्यक्ति को बचा नहीं पाए। और जब मैं अभी पंजाब गया तो वहाँ भी कुछ होटल के इंडस्ट्री के लोग मिले, होटेलियर मिले, उन्होंने बताया कि सर Hotel Industry पूरी तरह तबाह हो गई है और सरकार का उस पर ध्यान नहीं है। खासकर से जो वैसे होटल है जो बहुत ज्यादा ब्रांडेड होटल नहीं है, जो बहुत ज्यादा सेवन स्टार रेंज में नहीं आते, फाइव स्टार रेंज में नहीं आते हैं, उन होटल्स में ज्यादा दिक्कत है। और लगभग ज्यादातर होटल्स की अगर बात करें तो कोरोना से पहले जो स्थिति थी, आज दो साल बाद भी वो स्थिति में नहीं आ पाए हैं, वो घाटे में ही चल रहे हैं। ऐसे सभी लोग जो इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, चाहे वो Hotel Industry में काम करते हो या होटेलियर हो, उनके अपने होटल्स हो, अगर उन्हें लग रहा है कि उनकी इंडस्ट्री में दिक्कत आ रही है, परेशानी आ रही है, तो अब ऐसे लोगों को संगठित किया जा रहा है, इकट्ठा किया जा रहा है। अगर आप भी Hotel Industry से जुड़े हुए हैं तो आप मेरी टीम से संपर्क कर सकते हैं। डायरेक्ट मैं बात करूँगा मेरी टीम के, मेरी जो कोर टीम है वो लोग आपसे बात करेंगे और आपको जोड़ करके आपकी समस्या वित्त मंत्रालय को बताई जाएगी। और हो सकेगा तो जब वित्त मंत्रालय जाएँगे तो उस इंडस्ट्री के बारे में आपको भी प्रतिनिधित्व करने का मौका मिल सकता है। आप आइए साथ, हमारे साथ जुड़िए और आपकी जानकारी को गुप्त रखा जाएगा। बहुत सारे लोग हैं क्योंकि ऑलरेडी जो इस इंडस्ट्री में जुड़े हुए हैं उनके ऊपर 10, 20, 50, 100, 500, हजार हजार करोड़ का कर्जा है, वो बताना नहीं चाहते हैं, वो पब्लिक में नहीं आना चाहते हैं, तो कोई बात नहीं, आपको यहाँ कोई कमेंट में नंबर देने की जरूरत नहीं है, कोई मैसेंजर में नंबर देने की जरूरत नहीं है। मैं आपको ईमेल आईडी दे रहा हूँ जो पर्सनल ईमेल आईडी है, appointment Shah Chaudhary at Gmail dot com, A double P O I N T M E N T appointment S H A Shah C H A U D H A R Y Chaudhary at Gmail dot com. इस पर आप मेल करिए कि मैं सर से अपॉइंटमेंट लेना चाहता हूँ और बताइए कि मैं Hotel Industry से जुड़ा हुआ हूँ। तो ऐसे सारे लोग जो Hotel Industry से जुड़े हुए हैं और जिन्हें लगता है कि वाकई इस इंडस्ट्री में जो रेस्टोरेंट चलाते हैं, जो होटल चलाते हैं, जो वहाँ जॉब करते हैं, उन्हें दिक्कत आई है, वहाँ के स्टाफ को दिक्कत आई है, वहाँ के ओनर्स को दिक्कत आ रही है, इन सभी लोगों को संगठित किया जा रहा है। और जब वित्त मंत्रालय के पास जाएँगे तो इनमें से कुछ लोगों को लेकर के जाया जाएगा ताकि वो अपनी बात बता पाए इस इंडस्ट्री में क्या-क्या समस्याएँ आ रही हैं और उनके क्या-क्या समाधान सरकार को करने चाहिए, सरकार को उनका लोन क्यों माफ करना चाहिए, कितनी रियायत देनी चाहिए, कितना समय देना चाहिए और कैसे ये इंडस्ट्री आगे उभर सकती है, इस जो दलदल में फंसे लोग हैं इन्हें कैसे निकाला जा सकता है। क्योंकि मेरा मानना यह है हर चीज की जानकारी मेरे पास हो जरूरी नहीं है।
हर व्यक्ति एक एक व्यक्ति हर फ़ील्ड का एक्सपर्ट नहीं हो सकता, लेकिन हर फ़ील्ड में जो व्यक्ति अपने फ़ील्ड में काम कर रहा होता है, उसे अपने फ़ील्ड की ज़्यादा जानकारी होती है। ऐसे सभी लोगों को संगठित किया जा रहा है जो Hotel Industry से जुड़े हैं, होटेलियर हैं, किसी भी तरह का कोई कर्जा हो, आपने पर्सनल लिया है, प्राइवेट फाइनेंसर से लिया, बैंक से लिया, एनबीएफसी से लिया, रिश्तेदारों से लिया, जानकारों से लिया, कोई भी कर्जा आपके ऊपर है, या आपकी Hotel Industry में थे जॉब छूट गई है, आपका होटल बंद हो गया, आपका रेस्टोरेंट बंद हो गया है, कोई भी समस्या आ रही है, आप यहाँ हमारे साथ जुड़िए, कनेक्ट होइए और ऐसे सभी लोगों को कनेक्ट करके एक पूरा ग्रुप बनाया जाएगा और वित्त मंत्रालय जाकर के बताया जाएगा कि इस इंडस्ट्री को क्या क्या सपोर्ट की जरूरत है और सरकार को सपोर्ट देनी पड़ेगी। आप कर्जे की दलदल में फंसे, इसमें आपकी गलती नहीं है, मैं बार बार कह रहा हूँ। आपने थोड़ी ना चाहा था लॉकडाउन लगे, आपने थोड़ी ना चाहा था कि कोरोना आ जाए। अगर ऐसा हुआ है और इसमें सरकार ने नीतियाँ बनाई, सरकार की उन गलत नीतियों के कारण इंडस्ट्री बर्बाद हुई है, तो सरकार को उस इंडस्ट्री को रियायत देनी पड़ेगी, सपोर्ट करना पड़ेगा, इस इंडस्ट्री से जुड़े लोगों की आर्थिक रूप से सहायता भी करनी पड़ेगी और उनका पूरा कर्जा माफ करना पड़ेगा। उसके लिए मैं अपनी तरफ से प्रयास करूँगा। आपसे सिर्फ ये सपोर्ट चाहिए कि आप लोग संगठित हो जाएँ, आप लोग अपनी बात रखें जब वित्त मंत्रालय जाएँ, क्योंकि आज नहीं तो कल वित्त मंत्रालय बुलाएगा, अलग अलग इंडस्ट्री के लोगों को बुलाएगा, वो चाहेगा कि आप अपनी बात रखें और मैं आपकी बात रखूँ, इससे बेहतर रहेगा आप मेरे साथ चले, मेरे डेलीगेशन के साथ चलें और आप अपनी इंडस्ट्री की बात बताएँ, क्या-क्या समस्याएँ आई और क्या-क्या प्रोबेबल सॉल्यूशंस होने चाहिए, सरकार अब क्या-क्या करे, क्योंकि सरकार को शायद इसके बारे में जानकारी नहीं है कि समस्या कितनी गंभीर है और शायद सरकार के पास समाधान भी नहीं है। तो सरकार को हम समस्या भी बता पाए, समाधान भी बता पाए, तो शायद हम इस मिशन को सफल बना पाएँगे। जैसे मैंने कहा है, कोई गलत कदम मत उठाइए। अमित जैन जी ने जो किया वो गलत किया। 50 वर्ष का युवा था वो व्यक्ति जो 30 वर्ष की उम्र से काम करना शुरू करता है, 20 वर्ष में इतना बड़ा एम्पायर खड़ा कर लेता है। सोचिए यदि वो व्यक्ति 20-30 वर्ष और जीता तो शायद कितना बड़ा एम्पायर खड़ा करता, कितने लोगों को रोजगार देता, कितना कुछ दे जाता। लेकिन सरकार की गलत नीतियों ने एक अच्छा प्रतिभाशाली युवा हमसे छीन लिया। मैं नहीं चाहता कोई और होटेलियर, होटल में काम करने वाला, कोई रेस्टोरेंट का ओनर, कोई ऐसा व्यक्ति कोई गलत कदम उठाए। कोई गलत कदम मत उठाइए। आप कर्जे की दलदल में फंसे, इसमें आपकी गलती नहीं है। इस बात को सबसे पहले स्वीकार करना पड़ेगा और आगे आना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा। और मैं कह रहा हूं पब्लिक में बताइए, आपकी इमेज है, मैं समझ सकता हूं। अमित जैन भी यही कहते थे कि मेरी इमेज है, मैं बताना नहीं चाहता हूं, लेकिन जब इतना बड़ा कदम उठा ले तो सबको पता चल ही गया ना। परिवार भी अनाथ हो गया, बच्चे भी अनाथ हो गए और वो जब सब धरा का धरा रह गया। तो ऐसा कोई गलत कदम उठाने की जरूरत नहीं है। अगर आप चाहते हैं आपका नाम पब्लिक में ना रखा जाए, पब्लिक डोमेन में ना जाए, आप बड़ा होटल चलाते हैं, आपका नाम है, ब्रांड है, कोई बात नहीं, घबराने की जरूरत नहीं है। आप मेल करिए, आपकी जानकारी को सार्वजनिक नहीं किया जाएगा, गुप्त रखेंगे। मेरी को टीम और मुझे सिर्फ इसकी जानकारी होगी और आपका एक ग्रुप बना देंगे। फिर जब वित्त मंत्रालय जाएँगे तो आप शायद, मुझे लगता है, मुझसे ज्यादा बेहतर तरीके से अपनी इंडस्ट्री के बारे में सरकार को बता पाएँगे, समस्या भी बता पाएँगे और समाधान भी बता पाएँगे।
आइए संगठित होकर के काम करते हैं। ये समय हालातों से लड़ने का है, ये डरने का नहीं है, ये छुप कर बैठने का नहीं है, ये शर्म में रहने का नहीं है, झिझक करने का नहीं है, ये समय आगे बढ़ने का है। मैंने एक कदम बढ़ाया ना दोस्ती का, मैं आपको भी चाहता हूं आइए मेरे मेरे हाथ मजबूत करिए। मुझे उस इंडस्ट्री के बारे में ज्यादा नॉलेज नहीं है, मैं होटलियर नहीं हूं, आप हैं, आप जानते हैं, आप मुझे गाइड करेंगे, मेरी टीम को गाइड करेंगे, शायद मैं आपके लिए बहुत बेहतर काम कर पाऊंगा, आपको इस दलदल से भी निकाल पाऊंगा और आपकी इंडस्ट्री को ग्रो भी करा पाऊंगा।